Hello everyone, welcome back to your own channel Treasure of knowledge. Students, आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि एनुअल एग्जाम्स के लिए English ki taiyari kaise karen, how to prepare for English. जी हाँ स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि आपकी जो एनुअल एग्जाम्स होने वाले हैं उसके लिए English ki taiyari किस तरीके से की जाए जिससे कि आप English में 95 प्लस का स्कोर कर पाएँ। जी हाँ स्टूडेंट, बिल्कुल आप 95 प्लस मार्क्स ला सकते हैं। अगर मेरे बताए हुए तरीके के अकॉर्डिंग आप स्टडी करेंगे तो बिल्कुल आप 95 प्लस English में मार्क्स ले पाएंगे। तो जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि जो सिलेबस आपको प्रोवाइड कराया गया है, जो ब्लूप्रिंट आपके लिए जारी किया गया है, सारे ही सिलेबस को और ब्लूप्रिंट को ध्यान में रखते हुए मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप एक एक क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हैं। एक एक क्वेश्चन को मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन कराऊंगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं हम, आपको जो पेपर आएगा उसमें section A, section B, section C, section D रहेगा। तो सेक्शन ए जो आपका आएगा, जिसको हम कहते हैं रीडिंग स्किल्स, पहले हम इसको समझ लेते हैं कि रीडिंग स्किल आपको किस तरीके से कवर करना है, किस तरीके से आपको रीडिंग स्किल्स की तैयारी करना है, जिससे कि आपको पूरे 14 मार्क्स रीडिंग स्किल्स के मिल जाए। मतलब जो रीडिंग स्किल्स रहेगा ये आपको 14 मार्क्स का रहेगा। अब ये 14 मार्क्स कैसे कैसे आएंगे पहले ज़रा इनको समझ लो। 10 मार्क्स तो आपको मिलेंगे पैसेज के और 4 मार्क्स आपको मिलेंगे नोट मेकिंग समरी के। मतलब जो आपका ब्लूप्रिंट जारी किया गया है उस ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग मैं आपको मार्क्स भी बता रहा हूँ और क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन को मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन कराऊंगा। अब सबसे पहले हम समझते हैं इस अनसीन पैसेज के बारे में। देखिए, अनसीन पैसेज जो आएगा वो आपके 10 मार्क्स का आएगा और 10 मार्क्स जो आपको आएंगे वो रहेंगे आपके एमसीक्यूज। जी हाँ स्टूडेंट, एमसीक्यूज जिनको कहा जाता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो अब एमसीक्यूज आपको आएंगे तो आपको करना क्या है अनसीन पैसेज की तैयारी के लिए। देखिए, पहले तो आप इसी को ध्यान से देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है रीडिंग स्किल्स। तो रीड 8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का तुरंत मिलेगा Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में Doubtnut का 8400400400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस photo खींचनी है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12, IIT-JEE, NEET, CBSE boards और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubts को out कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। रीडिंग स्किल्स मतलब आपको रीडिंग की प्रैक्टिस करना है। किसकी प्रैक्टिस करना है? रीडिंग की आपको अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करना है। आपकी रीडिंग हैबिट आपकी अच्छी होना चाहिए, आपको रीडिंग बनना चाहिए। जी हाँ, ये बात मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बोली थी कि रीडिंग आपसे आना चाहिए। तो देखिए, रीडिंग अगर आपसे बनती है तो जब आप रीडिंग करेंगे तो रीडिंग करने के साथ साथ आपको जो पैसेज दिया जाएगा उसको आपको थोड़ा सा समझना है। जी हाँ, अंडरस्टैंडिंग आपको होना चाहिए, क्योंकि देखिए ये कंप्रीहेंशन होता है। अगर आप इसको कंप्रीहेंसिव करेंगे, अगर आप इसको समझ पाते हैं तो उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे वो ईजिली तरीके से आपसे बन जाएंगे। अब देखिए क्वेश्चंस किस टाइप के आते हैं। देखिए, पहली बात जो पैसेज आप रीड करते हैं तो उस पैसेज में क्वेश्चन जो आपके आते हैं वो आते हैं आपके या तो फिलअप्स आते हैं ठीक है, फिलअप्स आपसे आएंगे वो बन जाएंगे। इसके बाद वोकैब से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आएंगे तो वोकैब आपकी अच्छी होना चाहिए, वो इस इट मीन्स आपकी वोकैबुलरी अच्छी होना चाहिए। मतलब कि कोई भी जो वर्ड है उसकी वर्ब फॉर्म, मतलब first form, second form, third form, या फिर इसके अलावा सिमिलर, एंटोनिम्स जिसको अपोजिट वर्ड कहते हैं, ये सारी ही चीज़ें आपके टेन मार्क्स में आएंगी। मतलब जो पैसेज आपको दिया जाएगा उस पैसेज में ये सारी चीज़ें आने वाली हैं। या तो फिल इन द ब्लैंक्स आएगा, कोई वर्ड को मिस कर देंगे उसको आपको कंप्लीट करना होगा, या किसी वर्ड का सिमिलर पूछेंगे, किसी वर्ड की आपसे नाउन फॉर्म पूछी जा सकती है, वर्ड फॉर्मेशन में आपसे पूछी जा सकती है कि उस वर्ड की नाउन फॉर्म बताइए या एडजेक्टिव बताइए, या फिर आपसे मतलब पूछ सकते हैं कि आप उसका एडजेक्टिव बताइए, या फिर आपसे कह सकते हैं कि उसका एडवर्ब बताइए, इसका एडवर्ब क्या होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपके जो अनसीन पैसेज होगा उसके क्वेश्चंस आएंगे, तो आपको इसको रटना नहीं है। देखिए अनसीन पैसेज नोट मेकिंग वाला जो टॉपिक है इसको आपको बिल्कुल रटना नहीं है, इसको सिर्फ आपको समझना है। अब समझने के लिए सिर्फ आपको प्रैक्टिस करना है और प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। तो अनसीन पैसेज की आपको प्रैक्टिस करना है, इसके ऊपर वीडियोस बनाई जा चुकी हैं और भी एक वीडियो बना दी जाएगी जिसमें आपको डिटेल में एक्सप्लेन करा दिया जाएगा कि अनसीन पैसेज में से किस तरीके से क्वेश्चन में से आंसर को फाइंड किया जाता है। फिलहाल आपको रीडिंग की प्रैक्टिस करना है, आपकी रीडिंग अच्छी होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, आपको समझ में आना चाहिए, और फिर उससे रिलेटेड ही क्वेश्चंस आपको जो दिए जाएंगे उसके आंसर आपको इसी पैसेज में मिल जाएंगे। मतलब जो पैसेज आता है उस पैसेज में ही आपको आंसर मिल जाते हैं, अलग से क्वेश्चंस के आंसर आपको फाइंड करने की जरूरत नहीं होती है, ईजिली तरीके से आंसर आपसे बन जाते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर हुआ ना ये क्वेश्चंस? तो आपको इसकी रीडिंग की प्रैक्टिस करना है, अनसीन पैसेज की आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। अब बात करते हैं हम नोट मेकिंग। देखिए फोर मार्क्स की नोट मेकिंग आई तो नोट मेकिंग भी आपके समझने वाला है, इसको भी कहीं से रटने की जरूरत नहीं है। इसके लिए भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बना दी और वीडियो बनाकर आपको बता दिया जाएगा। तो नोट मेकिंग में भी आपको क्या होगा, एक पैसेज दिया जाएगा। देखिए पैसेज दिया जाएगा तो आपको करना क्या है, इस पैसेज में से जो नोट मेकिंग दिया उस पैसेज को आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद उसमें से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट निकाल कर आपको one two three four five तक आपको डिटेल में इंपॉर्टेंट पॉइंट को लिख देना है। वही हो जाते हैं हमारे नोट्स। तो इसको भी रटने की ज़रूरत नहीं है। तो नोट मेकिंग और अनसीन पैसेज रीडिंग स्किल जो कि फोर्टीन मार्क्स का आएगा, ईजिली तरीके से आपसे बन जाएगा। इसके लिए सिर्फ आपको प्रैक्टिस करना होगी, प्रैक्टिस बराबर इस चैनल पर कराई जाएगी, कुछ वीडियोस बनाई जा चुकी हैं और भी एग्जाम तक वीडियोस लाई जाएंगी। तो प्रैक्टिस कराने की जिम्मेदारी हमारी है, बस आप इसको समझते जाइए, आप भी सेपरेट प्रैक्टिस करिए और वीडियो को देखते रहिए तो आपको सारे डाउट्स क्लियर होते रहेंगे। ठीक है स्टूडेंट, क्लियर हो रहा है ना, समझ आ रहा है? चलिए रीडिंग स्किल्स क्लियर हुआ। अब बात करते हैं हम राइटिंग स्किल्स। तो राइटिंग स्किल आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, राइटिंग स्किल्स में आपको कुछ चीज़ों को लर्न करना होगी और आपको समझना होगी, रटना कुछ भी नहीं है आपको। देखो करना क्या है, इसको समझ लो। राइटिंग स्किल में स्टूडेंट्स या तो आपका नोटिस या एडवर्टाइजमेंट या पोस्टर आएगा फोर मार्क्स का। अब इसमें करना क्या है, देखिए सबसे पहले हम बात करें नोटिस, तो नोटिस हुआ, एडवर्टाइजमेंट हुआ, इनके आपको फॉर्मेट समझ लेना है। जी हाँ, मतलब कि आपको इनके सिर्फ फॉर्मेट समझ लेना है कि किस तरीके से आपको नोटिस का फॉर्मेट लिखा जाता है, एडवर्टाइजमेंट किस तरीके से लिखा जाता है, आपको रटना नहीं है, इनके टॉपिक्स देख लेना है, बस फॉर्मेट आपको समझ लेना है। देखिए नोटिस के फॉर्मेट को मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन करा चुका हूँ, एडवर्टाइजमेंट के ऊपर भी वीडियोस बनाई जा चुकी हैं, पोस्टर के ऊपर भी वीडियोस बनाई जा चुकी हैं। तो नोटिस का सिर्फ आपको फॉर्मेट समझ लेना है, एडवर्टाइजमेंट का फॉर्मेट समझ लेना है और पोस्टर बनाने का तरीका आपको समझ लेना है। और रटना कुछ भी नहीं, ईजिली तरीके से आपसे बन जाएगा क्योंकि फोर मार्क्स का आएगा। तो नोटिस, एडवर्टाइजमेंट, पोस्टर, ये चार नंबर का एक क्वेश्चन आएगा, मतलब कि दो आएंगे, उनमें से कोई एक करना होगा। मतलब एडवर्टाइजमेंट के आर में पोस्टर आ सकता है, एडवर्टाइजमेंट के आर में या नोटिस आ सकता है, या फिर नोटिस के आर में पोस्टर आ सकता है। तो आप जो आपसे ज़्यादा अच्छा बने, देखिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि पोस्टर आपसे इजीली बन जाएंगे, तो आप चाहें तो पोस्टर की तैयारी कर सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट चाहे तो ये भी इजीली बन जाते हैं, सारी ही चीज़ें ईजी हैं, लेकिन पोस्टर की तैयारी कर लीजिए। पोस्टर बनाने के लिए मैंने वीडियो बनाई हुई है, आपको कुछ पोस्टर्स के बारे में बताया हुआ है, एडवर्टाइजमेंट और नोटिस के बारे में भी बताया हुआ है, उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे, दे दी जाएगी, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। ठीक है, तो इसमें भी आपको रटना कुछ भी नहीं है, इनके फॉर्मेट को आपको अच्छे तरीके से समझ लेना है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि लेटर राइटिंग का होगा। तो लेटर राइटिंग में स्टूडेंट्स देखिए आपको करना क्या है, फॉर्मल इनफॉर्मल लेटर दो आएंगे, उनमें से कुछ एक करना होगा। इसका भी आपको सिर्फ फॉर्मेट समझ लेना है। जी स्टूडेंट, फॉर्मेट आपको समझ लेना है, फॉर्मेट के ही आपको टू मार्क्स मिल जाएंगे, फोर मार्क्स का तो आएगा इस बार। तो इसका भी आपको फॉर्मेट बता दिया गया है कि जो आपको फॉर्मल लेटर और इनफॉर्मल लेटर इनका फॉर्मेट क्या होता है, उस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन देखकर आपके आंसर को सेट कर देना है। तो ये भी आपसे इजीली तरीके से बन जाएगा, बस आपको फॉर्मेट सही होना चाहिए और कुछ आपको पता होना चाहिए किस टाइप से लिखा जाता है फॉर्मल लेटर, इनफॉर्मल लेटर, कुछ वर्ड्स कॉमन होते हैं, ये भी मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन कराया, सेपरेट वीडियोज़ बनाई गई हैं, तो आप उनको एक बार देख लीजिएगा कि लेटर को किस तरीके से राइट किया जाता है, फॉर्मल इनफॉर्मल का फॉर्मेट क्या होता है। तो स्टूडेंट्स आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, ईजिली तरीके से आपसे बन जाएगा, बस फॉर्मेट को ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं लॉन्ग कंपोजिशन। देखिए लॉन्ग कंपोजिशन के ऊपर रिसेंटली मैंने वीडियोस बनाई हुई है, रिपोर्ट्स, आर्टिकल, इनके बारे में बताया कि आपका आर्टिकल, रिपोर्ट्स, स्पीच, ये भी आपकी एक चार, चार नंबर की फोर मार्क्स की आएगी। तो इसमें देखिए आपको करना होगा, आपको क्या होगा, कुछ क्लूज दिए जाएंगे, कुछ आपको पॉइंट्स दिए जाएंगे। किसी चीज़ में पॉइंट्स नहीं भी दे सकते हैं, रिपोर्ट्स में तो पॉइंट्स दिए जाते हैं। तो जो आपको पॉइंट्स दिए जाएंगे तो आपको कुछ नहीं करना, उन पॉइंट्स की हेल्प से डिटेल में आपको एक रिपोर्ट्स तैयार कर देना है, लिखना है। अगर आपकी ग्रामर अच्छी है, अगर आपसे टेंस बनते हैं, आपको समझ आता है, तो रटना कुछ भी नहीं, क्वेश्चन को देखना है। क्वेश्चन में कुछ खुद बताया जाता है कि आपको करना क्या है। देखिए जैसे कि अगर रिपोर्ट के बारे में बात करें, जैसे कि हॉस्पिटल वाली जो इंपॉर्टेंट मैंने बताई थी, क्वेश्चन में खुद कह दिया जाता है कि last Monday you went to a hospital to see a friend who was admitted there. इस तरीके से आपको क्वेश्चन दे दिया जाता है और आपको बता दिया जाता है कि कुछ पॉइंट्स आपको दिए जाते हैं, जैसे कि रजिस्ट्रेशन काउंटर और people standing in front of the queue, people standing in queue. तो जो क्वेश्चन आपको दिया जाएगा उस क्वेश्चन से ही आपकी रिपोर्ट तैयार हो जाएगी। आर्टिकल अगर दिया जा रहा है किसी चीज़ के ऊपर, कोई स्पीच लिखने के लिए कहा जा रहा है कि आप टीचर्स डे के ऊपर स्पीच लिखिए, इजीली तरीके से आपसे बन जाएगी। इनको एक एक बार आपको देख लेना है, पढ़ लेना है, रटना कुछ भी नहीं, सिर्फ आपको इनको अच्छे तरीके से एक दो बार रीडिंग कर लेना है और अपने खुद वर्ड में लिख कर देखना है। जी हाँ, आपको सबसे इंपॉर्टेंट काम है अपने नोट्स खुद बनाना है।
अब स्टूडेंट आप करते क्या, आप रटने बैठ जाते हैं तो रटने से काम नहीं चलने वाला है। इस बार आपको समझना है, समझने से काम चलेगा, ठीक है, और रटना नहीं है, समझना है। तो आपको करना क्या है, देखिए इन सब के जो आपके पास नोट्स हैं तो उन नोट्स को एक बार आपको देखना है, उसके बाद आपको खुद अपने नोट्स बनाना है, अपने ओन वर्ड्स में आपको राइट करके देखना है, इसको लिख लिख कर देखना है, ठीक है। तो जो भी आपको टॉपिक्स दिए जाते हैं, जैसे कि रिपोर्ट्स में आपको जैसे ट्रीज़ के ऊपर टॉपिक दिया जाता है कि ट्रीज़ के बारे में लिखिए, importance of trees, importance of English, इसके ऊपर लिखिए, तो ये आप खुद लिख सकते हैं ना, ईजिली बन जाएगा, ये कोई नई बात नहीं है आपके लिए। तो इनकी आपको लिख कर प्रैक्टिस करना है, ठीक है स्टूडेंट। तो ये जो आपका राइटिंग स्किल है ये आपका ट्वेल्व मार्क्स का आएगा, ये आपका कवर हुआ, ठीक है स्टूडेंट। स्टडी कैसे करना है मैंने आपको बता दिया है, इन सब के लिए फॉर्मेट को आपको अच्छे तरीके से देखना है, एक एक टॉपिक को आपको देख लेना है और ईजिली तरीके से आपसे बन जाएंगे। ये प्रैक्टिस हमारे चैनल पर ही कराई जाएगी, ठीक है स्टूडेंट। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट ग्रामर के पोर्शन पर। तो देखिए ग्रामर के टॉपिक को आप कवर कैसे करेंगे, एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, एक एक क्वेश्चन को मैं आपको कंप्लीट बताता जा रहा हूं आपके ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग, और जैसा मैं बता रहा हूं वैसा करते जाइएगा। देखिए ग्रामर में कवर कैसे करना है, ग्रामर की तैयारी कैसे करना है, किन टॉपिक्स को आपको पढ़ना है वो ज़रा समझ लीजिए। ग्रामर आपकी टेन मार्क्स की आएगी, फाइव मार्क्स के आपके फिलअप्स आएंगे। अब फिलअप्स में आपके क्या आएंगे, आर्टिकल्स आता है, मॉडल्स आते हैं, प्रीपोजिशन है, डिटर्मिनर्स हैं, कंजक्शन है, वर्ब एग्रीमेंट है, एटसेट्रा। तो इनके टॉपिक्स को आपको कवर करना है। आर्टिकल्स ए एन द होते हैं, इजी बन जाएंगे। मॉडल्स में can, could, preposition आते हैं आपके। तो देखिए ये जो टॉपिक्स हैं आपके ग्रामर के टॉपिक्स, इससे ज़्यादा भी आ सकते हैं। तो ये जो ग्रामर के टॉपिक्स हैं, इन ग्रामर के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बनाई गई हैं, ग्रामर के टॉपिक्स को कवर किया गया है। हमारे चैनल पर आप विजिट करेंगे तो देखेंगे प्लेलिस्ट में आपको ग्रामर की बहुत सारी सेपरेट वीडियोस मिल जाएंगी। आर्टिकल्स के ऊपर, मॉडल्स के ऊपर, preposition, determiner, conjunction, verb agreement, सारे टॉपिक्स को कवर कराया गया है। तो आप एक बार इनको अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये भी रटने वाले नहीं है। ग्रामर को समझा जाता है, ग्रामर को भी रटा नहीं जाता। तो ग्रामर की स्टडी के लिए आपको हमारे चैनल पर वीडियोस को देखना होगी और वीडियोस लाई जाएंगी, तो आप हमारे चैनल पर बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। अब बात करते हैं Do as directed. देखिए स्टूडेंट, Do as directed भी आपके फाइव मार्क्स के आएंगे। अब उसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस कैसे आते हैं, कॉमन क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं। Do as directed में निगेटिव आता है आपका सेंटेंस निगेटिव बनाने के लिए। जब निगेटिव बनाने के लिए आता है तो देखिए आपका कौन सा आता है, मैं आपको क्लियर कर दूं। या तो आता है आपका प्रेजेंट इंडेफिनेट का, कौन से का आता है, प्रेजेंट इंडेफिनेट का आता है, या फिर आता है आपका पास्ट इंडेफिनेट का। जी हाँ, ज़्यादातर जो क्वेश्चन आता है वो प्रेजेंट इंडेफिनेट या पास्ट इंडेफिनेट से ही पूछा जाता है, जिसमें आपको यूज़ करना होता है do, does या डिड. ये हेल्पिंग वर्ब है इसकी, do does did, ये इनका यूज़ करना होता है और सेंटेंस को निगेटिव बनाना होता है सबसे ज़्यादा अगर कोई एक आता है तो सेंटेंस निगेटिव बनाने की प्रैक्टिस कर लीजिएगा आप, और हम कराएंगे प्रैक्टिस। आपको अगर नहीं आता नो प्रॉब्लम, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है स्टूडेंट्स, बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जो टॉपिक्स आपसे नहीं बनते कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करिएगा। अभी आपको समझ लीजिए कि स्टडी कैसे करना है।
उसके बारे में आप जान लीजिए। उसके बाद जो टॉपिक्स आपसे नहीं बनते हैं तो वो मैं आपको बिल्कुल इस चैनल पर करवाऊंगा आपकी स्टडी, ठीक है स्टूडेंट। निगेटिव आपको प्रैक्टिस करना है, निगेटिव की प्रैक्टिस करना है, सेंटेंस निगेटिव बनाने की देखना है, इंटरोगेटिव बनाने के लिए सेंटेंस की प्रैक्टिस करना है, मतलब आपने टेंसेस पढ़े हैं तो वो ईजिली बन जाएंगे, नहीं पढ़े नो प्रॉब्लम, पढ़ा दिए जाएंगे आपको, ठीक है। तो निगेटिव बनाना, इंटरोगेटिव बनाना, ये आप प्रैक्टिस करना है। इसके बाद आपको देखिए चेंज द वॉइस, मतलब कि पैसिव वॉइस आता है आपका एग्जाम में, तो पैसिव वॉइस की भी प्रैक्टिस करना है, सेंटेंस रीअरेंज करने के लिए आ सकता है आपका, चेंज इनडायरेक्ट नरेशन आ सकता है, कंबाइन द सेंटेंस को कंबाइन करने के लिए आ सकता है, दो सेंटेंस आपको दे दिए जाते हैं, उसे कह सकते हैं आप कंबाइन करिए या फिर सेंटेंस को करेक्ट करिए, ठीक है। इस तरीके से आपका आ सकता है, या फिर कोई क्लॉज आ सकता है कि मतलब हु से ज़्यादातर आता है, रिलेटिव क्लॉज या कोई भी क्लॉज आ सकता है। तो इस टाइप से आपके जो क्वेश्चंस आएंगे ये आते हैं आपके Do as directed के, ठीक है। तो Do as directed में इनको आपको कवर कर लेना है, अच्छे तरीके से इनकी स्टडी कर लेना है, आपको पढ़ लेना है, मतलब कि ग्रामर को आपको डीपली पढ़ लेना है और रटना नहीं है, इनको आपको समझ लेना है। तो ग्रामर के टॉपिक को आपको अच्छे तरीके से कर लेना है, क्योंकि इस बार देखिए वैसे भी आपकी जो English चल रही है N C E R T वाली English चल रही है, तो इस बार आपको English की स्टडी अच्छे तरीके से करना है। तो अब इसमें जो टॉपिक्स मैंने आपको बता दिए, इन टॉपिक्स को आप कवर कर लीजिएगा, इनकी स्टडी कर लीजिएगा। अब बात करते हैं हम सेक्शन डी के बारे में। देखिए स्टूडेंट, आपका जो सेक्शन डी है जो कि 44 मार्क्स का आएगा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। 44 मार्क्स का आपका जो आएगा सेक्शन डी। अब सेक्शन डी में क्या आएगा, आप करना कैसे है, किस तरीके से स्टडी करना है, इसको ज़रा डिटेल में समझ लें। देखिए एक्सट्रैक्ट आपके आएंगे प्रोज, पोइट्री जो कि फ्लेमिंगो बुक और विस्तार दोनों में से आएंगे, मतलब दोनों ही बुक्स में से आपके प्रोज में से, पोइट्री में से, फ्लेमिंगो और विस्तार में से आएंगे आपके 12 मार्क्स के, मतलब टोटल 12 मार्क्स होंगे, ठीक है। 3 आएंगे, ये मैं आपको क्लियर कर दूँ, आपके जो एक्स्ट्रा आएंगे 3 आएंगे। एक तो आपका प्रोज का आएगा, पोइट्री का आएगा, ये किस में से आएगा, ये आएगा आपकी फ्लेमिंगो में से, ठीक है। ये एक बार देख लो ज़रा अच्छे तरीके से समझ लो, आपका प्रोज का और पोइट्री के ये आएंगे किस चीज़ में से, फ्लेमिंगो में से आएंगे, ठीक है। उसके बाद एक आएगा आपका विस्तार से, ठीक है। तो ये आपके फोर फोर मार्क्स के आने वाले हैं, इसलिए four into three twelve marks के आपके एक्सट्रैक्ट आएंगे। अब एक्सट्रैक्ट में करना क्या है, देखिए जो आपके टॉपिक्स दिए गए, जो आपके चैप्टर्स हैं, उन चैप्टर्स को आपको डिटेल में रीड कर लेना है। जी हाँ, डिटेल में रीड कर लेना है। और इन एक्सट्रैक्ट को कवर करने के लिए आपको पोइट का नेम लर्न होना चाहिए, पोइट का नेम और जो पोएम है तो वो उस पोएम का नेम, या फिर प्रोज का चैप्टर है तो उस प्रोज के चैप्टर का नेम। ये क्वेश्चंस आपको सबसे अच्छे तरीके से कवर कर लेना है। जो भी पोएम को आप रीड कर रहे हैं, जो भी चैप्टर को आप रीड कर रहे हैं, उसका पोइट, उसके ऑथर का नेम आपको पता होना चाहिए, या फिर उस चैप्टर का नेम आपको पता होना चाहिए। ये आपके एक्सट्रैक्ट में पूछा जाता है। उसके बाद उससे वर्ड मीनिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके, उसका सिमिलर पूछा जा सकता है, किसी वर्ब का मीनिंग, किसी वर्ड का मीनिंग पूछा जा सकता है। ईजिली तरीके से आपसे बन जाएंगे, लेकिन कब पॉसिबल होगा, जब आप उस चैप्टर को रीड करेंगे। जी हाँ, तो इनको रीड करना है। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चंस फ्रॉम फ्लेमिंगो। तो फ्लेमिंगो बुक से और विस्तार बुक से दोनों से ही आपके जो क्वेश्चन आएंगे वो टोटल 32 मार्क्स के आएंगे।
कितने मार्क्स के आएंगे? 32 मार्क्स के आपके क्वेश्चन आंसर आने वाले हैं इस बार आपकी फ्लेमिंगो और विस्तार में से। ब्लू प्रिंट में डिटेल में मैंने आपको बता दिया है कौन से क्वेश्चन लॉन्ग होंगे, कौन से शॉर्ट होंगे, ये ब्लू प्रिंट में मैंने आपको बता दिया। अगर आपने ब्लू प्रिंट की वीडियो नहीं देखी है तो स्टूडेंट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि एक बार आप ब्लू प्रिंट को ज़रा समझ लीजिएगा, ब्लू प्रिंट की वीडियो देख लीजिएगा। वैसे आपको यहाँ पर भी मैंने एक्सप्लेन करा दिया, ट्राई किया है कि आपको यहीं मैं क्लियर कर दूँ, तो सारी चीज़ों को मैंने यहाँ पर कवर कराने की कोशिश की है, तो आपको समझ में आ रहा होगा, अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी कि किस तरीके से आपके क्वेश्चन आएंगे। अब देखिए फ्लेमिंगो विस्तार में से आपके 32 मार्क्स के जो क्वेश्चंस आएंगे तो उसके लिए आपको करना क्या है, देखिए इसके लिए आपको रीडिंग करना है, रीड करना है, वो भी आपको डीपली। जी हाँ, आपको चैप्टर्स को रीड कर लेना है, सारे ही चैप्टर्स को डिटेल में रीड कर लेना है। क्योंकि देखिए अगर आप चैप्टर्स को रीड करते हैं तो आपको क्वेश्चन के आंसर को रटने की ज़रूरत नहीं है, कहीं से भी क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं, तो आपको उन क्वेश्चंस को, चैप्टर्स को डिटेल में रीड कर लेना है। जो भी आपके चैप्टर्स हैं उनको तो आपको पहले रीड कर लेना है, जो चैप्टर्स हट गए, रिड्यूस हो गए, उसको छोड़ने के बाद उसके बाद आपको सबकी क्या करना है, समरी निकाल लेना है। जी हाँ, सारे ही आपके जो चैप्टर्स हैं, मतलब कि मैं प्रोज के चैप्टर्स की बात कर रहा हूँ, इन सारे चैप्टर्स की आपको समरी बना लेना है, खुद आपको समरी निकाल लेना है। मतलब कि जो चैप्टर्स आपका अगर फाइव सिक्स सिक्स पेजेस का है तो आपको उसके 1 और 2 पेजेस में उसकी समरी निकाल लेना है। अगर आप समरी निकालें तो समरी में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आप कवर कर लेते हैं तो ऑटोमेटिक वो चैप्टर आपका पूरा कवर हो जाएगा। जी स्टूडेंट, आपका पूरा टॉपिक्स, पूरा चैप्टर आपका कवर हो जाएगा। अगर आप उसकी समरी निकाल लेते हैं, समरी को एक बार पढ़ लेते हैं तो आपसे सारे ही क्वेश्चंस के आंसर इजीली तरीके से बन जाएंगे। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप सारे ही जो चैप्टर्स हैं, रिड्यूस होने के बाद जो चैप्टर्स हैं उनको डिटेल में रीड करिए, ज़रा समझ कर रीड करिए, पूरे ध्यान फोकस से, और रीड करने के बाद आप उसकी समरी निकाल लीजिए। जब आप समरी निकाल लेंगे तो आपसे सारे ही क्वेश्चंस के आंसर बन जाएंगे जिनको आप कवर कर लेंगे वो समरी में। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये तो हुआ आपका पूरा का पूरा सिलेबस मैंने बता दिया और किस तरीके से आपको स्टडी करना है, कौन से टॉपिक्स को आपको कवर करना है, ये सारे टॉपिक्स आपको यहाँ पर बता दिए गए हैं। अब ज़रा समझ लीजिए कि आपका जो टोटल पेपर आएगा वो 80 मार्क्स का आएगा, किस तरीके से आएगा ये भी ज़रा मैं आपको एक्सप्लेन करा दूँ। देखिए एमसीक्यूज जो आएंगे वो आपके 32 मार्क्स के आएंगे, मतलब जो कहा जा रहा है ना 40%, तो देखिए आपको कन्फ्यूज़ किया जा रहा है कि 40 मार्क्स के आएंगे, 40 मार्क्स के नहीं आएंगे, 40% आएंगे आपके एमसीक्यूज। तो जो 40% होंगे वो 32 होंगे, क्योंकि टोटल आपका जो पेपर आएगा वो 80 मार्क्स का आएगा, तो 80 का 40% 32 होता है, तो 32 मार्क्स के आपके एमसीक्यूज आएंगे। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि 28 में लगभग अबाउट 28 में तो एक स्टूडेंट पास हो जाता है। अगर आप एमसीक्यूज को ही कर लेते हैं तो 32 मार्क्स में आप पास हो जाएंगे। मतलब यहाँ पर आप 33 सोच कर नहीं चलिएगा कि 33 में आपको पास होना है, 33 में तो आपको 100 में से पास होना होता है। जब पेपर आपका 100 का होता था तब आपको 33 में पास होना होता था, लेकिन अगर आपका पेपर 80 का हो रहा है तो मतलब 28 मार्क्स में आप पास हो जाएंगे। लेकिन एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ कि आप सिर्फ पास होने के लिए थोड़ी ना पढ़ रहे हैं, पास होना तो बहुत ज़्यादा आसान है, आपको मार्क्स लेकर आना है 95 प्लस। ठीक है, तो 95 प्लस मार्क्स के लिए पहले समझ लीजिए कि एमसीक्यूज आपके 32 मार्क्स के आएंगे। सब्जेक्टिव जो क्वेश्चंस आएंगे आपके वो आएंगे 32 मार्क्स के आएंगे, मतलब कि आपके 2 नंबर और 3 नंबर में आपके जो क्वेश्चंस आने वाले हैं, मतलब कि 2 और 3 मार्क्स में, वो भी आपके 32 मार्क्स के आएंगे, ये भी 40%।
इसके बाद आपके एनालिटिकल जो क्वेश्चंस आने वाले हैं, जो कि फोर मार्क्स के आने वाले हैं, फोर फोर मार्क्स के जो आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं वो आएंगे आपके सिक्सटीन मार्क्स के, मतलब ट्वेंटी परसेंट, ये आपका फोर्टी परसेंट। इस तरह से आपका एट्टी मार्क्स का पेपर आएगा English का। तो अब मैंने सारी टॉपिक्स को आपको कवर करा दिया है, सबके बारे में मैंने आपको बता दिया है कि आपका पेपर कैसा आएगा, किस तरीके से स्टडी करना है। तो अब आप अभी से स्टडी स्टार्ट कर लीजिए। अब जो भी टॉपिक्स आपको एक्सप्लेन नहीं कराए गए हैं तो उन टॉपिक्स को कवर कराया जाएगा। देखिए परीक्षाएं आपकी आने में अभी टाइम है, तो आप टेंशन ना लें, आपके जो भी टॉपिक्स हैं सारे टॉपिक्स को कवर कराया जाएगा इस चैनल पर। तो जब भी आपकी परीक्षा स्टार्ट होंगी, चाहे वो आपकी इस बार मार्च में हो या अप्रैल तक आपकी खिंच जाए, तब तक के लिए हमारे पास टाइम है, काफ़ी टाइम है, तो सारे टॉपिक्स को कवर कराया जाएगा। सजेस्ट करूँगा कि आपको रटना नहीं है, समझना है। सारी जो चीज़ें बताई जा रही हैं तो उनको कवर करिए। अब देखिए स्टार्टिंग आप कहाँ से करिए, देखिए अनसीन पैसेज आपको सिर्फ इनकी प्रैक्टिस करना है। आप अभी ये जो राइटिंग का है, मतलब कि राइटिंग स्किल को आप अच्छे तरीके से स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, कवर कर लीजिए, इनके कुछ हाँ, लेटर्स को लर्न कर लीजिए। फॉर्मेट वैसे आपको पता होना चाहिए, नोटिस, एडवर्टाइजमेंट, सारी जो टॉपिक्स हैं इनमें से जहाँ भी आपको प्रॉब्लम जाएगी बिल्कुल हेल्प की जाएगी। ग्रामर की सीरीज स्टार्ट की जाने वाली है, तो ग्रामर के जो टॉपिक्स आपको यहाँ पर बताया जाना है सारे टॉपिक्स को कवर कराया जाएगा। टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ग्रामर के जो टॉपिक्स हैं ये सारे टॉपिक्स को कवर कराया जाएगा। आर्टिकल्स अगर आपसे नहीं बनते, नो प्रॉब्लम, मॉडल्स, प्रीपोजिशन, ये सारे टॉपिक्स आपको बताए जाएंगे। इसके बाद Do as directed, सेंटेंस कैसे बनाए जाते हैं, टेंसेज है, वॉइस के चैप्टर्स है, नरेशन है, सारे टॉपिक्स आपको पढ़ाए जाएंगे। इसके बाद चैप्टर्स एक्सप्लेन कराए जा रहे हैं और भी जो चैप्टर्स रह गए हैं उनको एक्सप्लेन कराया जाएगा। तो आई होप दैट इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आई होगी, आपको बहुत कुछ हेल्प मिली होगी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सारे दोस्तों को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और हाँ, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम्स की तैयारी हमारे चैनल पर 95 प्लस मार्क्स लाने के लिए कराई जाएगी। 100% मार्क्स की तैयारी आप करिए, अभी से स्टडी स्टार्ट कर लीजिए। अगर आपके कोई Doubts हैं तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाइए, कमेंट्स करके पूछ लीजिएगा। देखते रहिए, सीखते रहिए। Thanks for watching.